इस्रेल हमास युद्ध से जुड़ी बड़ी खबर आपको बताए इरान की एक बड़े हथियार ने इस्रेल के युद्ध में एंट्री कर ली है नेतन्याहू को इस हथियार के बारे में जब से पता चला है उनकी नहीं पूरे इस्रेली सेना की नीन दुड़ गई है अब जर है कि इरान ने अगर इस युद्ध में एंट्री कर ली तो इस्रेल खुद को कैसे बचाएगा इस्रेल को एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, दस बीस नहीं, सौ दो सो नहीं बलकि 358 मौत देना चाहता है इरान इस्रेल के सामने इतने दुश्मन खड़े हो गए हैं कि उसे 358 मौत देना चाहते हैं इस्रेल ने घाजा पर जितने पम गिराएं हैं, उसका बदला 358 मौत से लेना चाहते हैं 358 मौत के क्या माइने हैं, 358 मौत का खौफ कितना ज्यादा है यह स्वत इस्रेल के चारों तरफ यम्राज बन कर मतरा रहा है यहां हेजबुल्ला भी है, इरान भी है, खूथी भी है और अब इराक का वो मिलीशिया भी है जिसने अमेरिका का जीना मुश्किल कर दिया है आखिर 358 मौत है क्या और इस्रेल क्यों इससे घबराया हुआ है क्योंकि यह एक ऐसा हत्यार है जो इरान से निकल कर अब हिजबुल्ला के पास पहुँच गया है खूथी इसे लगातार फायर कर रहा है 358 मौत की मिस्टरी अब खुल कर सामने आ गई है इसी मिसाइल से या कहें ड्रोन से हिजबुल्ला ने इस्रेल के बहुत बड़े सीक्रेट एजेंट को मार गिराया है हिजबुल्ला के महसचेव हसन नसरल्ला ने कहा था कि वो इस्रेल के खिलाफ उनका हर विकल्ब तयार है और इसी का हिस्सा है 358 मौत ये है जमीन से आस्मानी टार्गेट्स को खत्म करने वाली 358 मिसाइल और ये बांट रही है 358 मौत हिजबुल्ला ने इसी मंडराने वाली मिसाइल से इस्रेल के बहुत ही खास ड्रोन हरमेज को मार गिराया हरमेज 450 इस्रेल का बहुत ही भरुसेमन ड्रोन है जिससे एंटी टैंक मिसाइल फायर की जाती है जब ये ड्रोन लेबनन के आस्मान में पहुचा तो हिजबुल्ला ने उस पर 358 मौत माटने वाली मिसाइल फायर की और देखिए क्या नतीजा निकला ये इरान का वो हर्फनमौला हथियार है जिसे ड्रोन भी कहा जाता है ये इरान की मिसाइल भी है जो इरान की ड्रोन टेकनलोची को मौत बरसाने वाली सबसे नई तकनीक साबित कर रही है इरान से निकली 358 मौत इस्रेल के खुफिया मिशन को धुआ धुआ कर रही है ये मिसाइल भी है और ब्रून भी ये कैसे अपने टार्गेट को खत्म करती है इसकी तक्नीक की बहुत बारीक बातें समझ लीजे 358 नाम की ये मिसाइल एक ब्रून की तरह काम करती है जो फायर करने के बाद आसमान में आठ नमबर के आकार की तरह गश्ट लगाते रहती है और जैसे टार्गेट इसकी जट में आता है ये उस सिजा कर टक्रा जाती है 358 मिसाइल में आगे की तरफ लगा इंफ्रा रेड सेंसर इसे टार्गेट की भनक देता है और फिर ये अपने निशाने की तरफ बढ़ जाती है ये एक ड्रोन से तेज रफतार से चलती है जबकि एक मिसाइल के मुकाबले में इसकी स्पीड कम होती है अमेरिका से लेकर यूरोप तक इसी मिसाइल की बात कर रहा है इसराइल में भी यही मिसाइल चर्चा में है हिस्बुल्ला ने जब से इसराइल का ड्रोन मार गिराया है तब से लेबनान के आस्मान में चिंगारी की नई शुरुआत हुई है जो इस जंग के दाइरे को और बढ़ा सकती है इस बीच इरान से एक नई तस्वीर वारल हो रही है यह है इरान के सुप्रीम लीडर अली खाम नहीं की जो इरान के घाजा नाम के ड्रोन को देखने पहुँचे इस ड्रोन को इरान का सबसे पाउरफुल लीडर क्यों देख रहा है इस वक्त पूरी दुनिया में इसके मतलब निकाले जा रहे हैं इरान ने घाजा नाम का जो ढून बनाया है ये 2000 किलोमीटर के दायरे में उपरेट कर सकता है ये 35 घंटे तक 300 किलोमेटर प्रती घंटे के रफ़तार से ओडान भर सकता है 35,000 फीट की उचाई तक उड़ सकता है और सबसे खदरनाक बात ये 13 मिसाइल लेकर उड़ सकता है ठीक ऐसे ही अपने हथियार इरान ने रूस को भी दिखाये थे जब 19 सितंबर को रूस के रक्षा मंतरी सरगेई शोईगू ने इरान का दौरा किया था ये दौरा बहुत सीक्रेट रखा गया हलाकि जो दस्वीरे सामने आए उसमें ये साफ हो गया कि सरगेई शोईगू इरान की खास-खास मिसाइल देखने तेरान आये इरान ने उनके सामने अपने एक-एक हथियार की डीटेल रखी इसमें ड्रोन भी थे और बलेस्टिक मिसाइल भी ठीक वैसे हथियार जो रूस को ये उक्रेन में लड़ने के लिए चाहिए इरान के एरोस्पेस फोर्स के कमांडर ब्रिगेटियर जनरल आमिर अली हाजी जादे साथ साथ थे और वो बता रहे थे कि रूस को क्या लेना चाहिए